हेलो एवरीवन, ये हमारी डायबिटीज़ मेलाइटस की नेक्स्ट वीडियो है। इसमें हम देखेंगे डायग्नोसिस ऑफ डायबिटीज़ मेलाइटस। सबसे पहला पॉइंट है इसमें सिम्टोमेटिक अगर केस है तो हम इसे कंफर्म करेंगे ग्लूकोजूरिया एंड आरबीएस देखकर। आरबीएस मतलब रैंडम ब्लड शुगर टेस्ट करेंगे जो कि मोर देन 200 mg पर डेसीलीटर आना चाहिए, ठीक है। सेकंड है एसिम्टोमेटिक केस। अगर कोई पेशेंट है जिसको सिम्टम्स नहीं है तो उसमें हम देखेंगे persistently elevated fasting blood glucose level अगर है कि उसको परसिस्टेंट लगातार उसका एलिवेटेड आ रहा है फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज, तो हम बोलेंगे इसे डायबिटीज़ है। Third, asymptomatic normal FBS but abnormal OGTT. Asymptomatic patient था, उसका normal fasting blood glucose level आया पर OGTT जो है वो एबनॉर्मल था, तो हम इसे कहेंगे केमिकल डायबिटीज़ का केस है। Revised criteria for diagnosis of diabetes. Diagnosis of diabetes की रिवाइज्ड क्राइटेरिया क्या कहता है? पहला एक साइड हमने देखा लिखा है प्लाज्मा ग्लूकोज वैल्यू और दूसरी तरफ है डायग्नोसिस। तो सबसे पहले फास्टिंग करवाएंगे एट आवर्स की या उससे ज़्यादा की, तो मिनिमम एट आवर्स की फास्टिंग होनी चाहिए। तो उसमें अगर value below hundred M G per decilitre आई तो हम कहेंगे नॉर्मल है पेशेंट, और अगर more than one twenty six M G per decilitre आई तो हम कहेंगे उसे डायबिटीज़ मेलाइटस है। Second, two hours after seventy five gram anhydrous oral glucose in water. हम 300 एम एल ग्लूको वाटर लेंगे जिसमें हम 75 ग्राम ग्लूकोज को डिज़ोल्व करेंगे और पेशेंट को पिला देंगे, और उसका हम दो घंटे बाद ब्लड सैंपल लेके टेस्ट करेंगे। तो अगर अगर फा, फास्ट अगर प्लाज्मा ग्लूकोज लेवल जो है वो लेस देन 140 mg पर डेसीलीटर है तो हम कहेंगे नॉर्मल पोस्ट प्रैंडियल जीटीटी, और अगर more than and equal to 200 mg per decilitre आया तो हम कहेंगे डायबिटीज़ मेलाइटस है उसे। थर्ड है रैंडम वैल्यू। रैंडम वैल्यू मतलब वही रैंडम ब्लड शुगर, अगर मोर देन और इक्वल टू 200 mg पर डेसीलीटर है सिम्टोमेटिक पेशेंट में तो हम कहेंगे उसे डायबिटीज़ मेलाइटस है। और ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन ऐसे करेंगे जिसमें मोर देन और इक्वल टू 6.5% अगर आया तो हम कहेंगे उसे डायबिटीज़ मेलाइटस है। प्री डायबिटिक कंडीशन मतलब ऐसे पेशेंट्स जिनको अब डायबिटीज़ होने ही वाला है, वो बॉर्डर पे है, इनका fasting blood sugar 100 to 125 mg per decilitre होता है, जिसको हम इम्पेयर्ड ग्लूकोज टॉलरेंस भी कहते हैं। Two hour plasma glucose during 75 gram OGTT अगर हम करके देखेंगे इनका तो उसकी वैल्यू आएगी 140 टू 199 mg पर डेसीलीटर के बीच में। HbA1c की वैल्यू इनमें होगी 5.7 से 6.4 के बीच में।
यूरिन टेस्टिंग करके देखेंगे तो सबसे पहला हम यूरिन में दो चीज़ टेस्ट करते हैं, ग्लूकोजूरिया और कीटोनूरिया। ग्लूकोजूरिया टेस्ट करने के दो तरीके हैं, बेनेडिक्ट्स क्वालिटेटिव टेस्ट जो कि स्पेसिफिक नहीं है ग्लूकोज के लिए, क्योंकि ये सारे रिड्यूसिंग एजेंट्स की वजह से ये टेस्ट पॉजिटिव आ सकता है। दूसरा है डिपस्टिक मेथड, जैसे कि, अ, डिपस्टिक मेथड क्या है, स्पेसिफिक टेस्ट है। इसमें क्या होता है, enzyme coated paper strips which turn purple with glucose, ये यूज़ की जाती है। एक पेपर की स्ट्रिप होती है जिसमें जैसे ही यूरिन में हम उसे टच करते हैं तो अगर वो पर्पल कन्वर्ट हुआ तो पर्पल कलर का हुआ तो मतलब ग्लूकोज प्रेजेंट है यूरिन में। सेकेंड कीटोनूरिया। कीटोनूरिया क्या बताता है, assessing the severity of diabetes, diabetes कितना सीवियर है वो बताता है। इसके दो मेथड है टेस्ट करने के, Rothera's test and strip test. Third, और कौन-कौन सी कंडीशन में कीटोनूरिया देखने मिल सकता है, प्रोलॉन्ग वॉमिटिंग किसी को हो रही है या फिर फास्टिंग की स्टेट है। अपन ने पढ़ा था ना स्टारवेशन में कीटोन बॉडीज बन जाती हैं, वो एक्सक्रीट होने लगती हैं। सेकेंड, अ, टेस्ट करेंगे हम single blood sugar estimation. Single blood sugar estimation पहले टेस्ट होता था इसमें फॉलन व्यू मेथड, जो कि अब ऑब्सोलेट है, अब यूज़ नहीं किया जाता। अभी करेंटली जो यूज़ हो रहे हैं उसमें आएगा ओ टोलुइडीन, सोमोगी नेल्सन और ग्लूकोज ऑक्सीडेज। ये नाम आपको ऐसे ही याद करने पड़ेंगे। करेंटली यूज में आएगा ओ टोलुइडीन, सोमोगीज नेल्सन और ग्लूकोज ऑक्सीडेज, ठीक है। थर्ड है fasting, fasting glucose test. Fasting glucose test में आएगा screening test for type 2 diabetes mellitus. ये फास्टिंग ग्लूकोज टेस्ट क्यों करते हैं हम, स्क्रीनिंग टेस्ट होता है ये टाइप 2 वालों को डिटेक्ट करने के लिए। और इसकी डेफिनेशन क्या है, fasting is defined as a no caloric intake for at least 8 hour prior to test. At least बोला है कि 8 घंटे, अ, टेस्ट के 8 घंटे पहले तक आपको नो कैलोरिक इनटेक रखना है, ठीक है। मतलब अगर 8 तो मिनिमम है, मैं अच्छा टेस्ट कब मिलता है वैसे तो 12 आवर्स का फास्टिंग रखने पे। फोर्थ हम पढ़ेंगे oral glucose tolerance test, OGTT। ये अलग से भी एक टॉपिक है, तो मैंने इसको यहीं पे थोड़ा एलैबोरेट करके समझाया है कि ये कैसे करते हैं, क्या इंटरप्रिटेशन है इसका। Oral glucose tolerance test, uh, this test is intended to measure the capability and timely response of insulin secreting cells. ये टेस्ट क्या मेजर करता है, कैपेबिलिटी, मतलब अपनी जो बीटा सेल्स हैं वो कितने कैपेबल हैं और कितना टाइमली रिस्पॉन्स करते हैं, वो टे-, वो डिटेक्ट करता है OGTT, ठीक है। पेशेंट को प्रिपेयर कैसे करते हैं, put patient for 3 days on और more on a normal diet including at least 150 grams of carbohydrate per day. Patient को हमें कहना है 3 या 3 से ज़्यादा दिन तक उसे नॉर्मल डाइट लेनी है जिसमें 150 ग्राम्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट उसे रोज़ लेना है।
उसके बाद फर्स्ट स्टेप रहेगी ask the patient for fast overnight. हमें उसे कहना है कि रात भर अब तुम्हें कुछ नहीं खाना, रात भर फास्ट रख के आना है, मतलब रात को और सुबह उठ के भी कुछ नहीं खाना है, चाय भी नहीं पीनी देनी है उसे, ठीक है। सेकेंड पॉइंट है patient should rest for at least half hour before the test, blood sample is withdrawn. Patient को बोलना है कि रेस्ट करो आधे घंटे तक, मतलब वो एकदम भागते भागते आएगा हॉस्पिटल तक, तो उसको कहना है आधे घंटे आप बैठो, उसके बाद उसका सैंपल लेना। Third point, a glucose load of 75 gram dissolve in 300 ml of water is given. हमें उसे ग्लूकोज लोड करनी है उसकी बॉडी में, तो हम क्या करेंगे, 300 ग्राम, अ, 300 ml of water में 75 ग्राम ग्लूकोज को डिजोल्व करके उसे ओरली दे देंगे। Fourth, blood sample are withdrawn at, uh, at half hourly intervals for 2 hours. Blood sample हम विड्रॉ करेंगे अब हाफ हाफ आवर्स पे 2 घंटे तक, मतलब हर आधे घंटे में उसका ब्लड सैंपल लेंगे 2 घंटे तक, मतलब 4 ब्लड सैंपल हम लेंगे। Blood glucose level is estimated, और उससे हम ब्लड ग्लूकोज लेवल एस्टिमेट करेंगे। अब इंटरप्रिटेशन देख लेते हैं। तो इंटरप्रिटेशन अगर नॉर्मल आया तो क्या होगा, नॉर्मल मतलब नॉन प्रेग्नेंट अडल्ट जितने भी हैं वो सब नॉर्मल होने चाहिए। तो इनके लिए नॉर्मल वैल्यू है फास्टिंग की लेस देन 95 एम जी पर डेसीलीटर, और 1 आवर पे आएगा लेस देन 180 एम जी पर डेसीलीटर, 2 आवर्स पे आएगा लेस देन 155 एम जी पर डेसीलीटर, 3 आवर्स पे आएगा लेस देन 140 एम जी पर डेसीलीटर। आप देखेंगे फास्टिंग के टाइम तो कम ही है, पर खाना खाने के 1 घंटे बाद, 2 घंटे बाद और 3 घंटे बाद वैल्यू कम ही होती जा रही है। और वैल्यू हमेशा 180 एम जी पर डेसीलीटर से कम ही होनी चाहिए, क्योंकि 180 एम जी पर डेसीलीटर हमारा रीनल थ्रेशोल्ड होता है, उससे एक्सीड नहीं करना चाहिए। Second, indicative of impaired glucose tolerance. Impaired glucose tolerance अगर होगा तो हमें कैसे पता चलेगा, फास्टिंग वैल्यू उसकी होगी 110 टू 126 एम जी पर decilitre. Second, at least one value is more than 200 M G per decilitre, मतलब इन चारों में से कोई एक वैल्यू मोर देन 200 एम जी पर डेसीलीटर आए, या फिर 2 आवर वाली जो वैल्यू है वो one, uh, one forty two two hundred M G per decilitre के बीच में हो, ठीक है। Third, indicative of diabetes mellitus, मतलब डायबिटीज़ मेलाइटस जिसको है उसमें क्या वैल्यू देखने मिलेगी, फास्टिंग में ही मोर देन 126 एम जी पर डेसीलीटर वैल्यू आएगी, तो हम OGTT परफॉर्म नहीं करेंगे। क्यों फालतू को 4 बार उसका ब्लड सैंपल विड्रॉ करना जब हमें फास्टिंग से ही पता चल गया कि उसको डायबिटीज़ है, ठीक है। OGTT की जो वैल्यूज़ होती हैं वो प्रेग्नेंट फीमेल के लिए थोड़ी सी अलग होती हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी में अगर डायबिटीज़ हुआ तो वो हाई रिस्क प्रेगनेंसी हो जाती है। तो इसमें सबसे पहला जो है अपन ने सारे पेशेंट्स को 75 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज दिया था, इसमें हम 100 ग्राम्स ऑफ ग्लूकोज यूज़ करेंगे, ठीक है। दूसरा, इंडिकेटिव ऑफ जेस्टेशनल डायबिटीज़ में फास्टिंग की वैल्यू 110 एम जी पर डेसीलीटर, 1 आवर पे 190 एम जी पर डेसीलीटर, 2 आवर्स पे 160 एम जी पर डेसीलीटर, 3 आवर्स पे 145 एम जी पर डेसीलीटर।
वेरिएंट्स ऑफ OGTT, जैसे OGTT का फुल फॉर्म क्या था, ओरल ग्लूकोज टॉलरेंस टेस्ट। तो इसके अलावा तीन और वैरायटी होती है, जैसे कि एक्सटेंडेड जीटीटी, इंट्रावेनस जीटीटी और कॉर्टिसोन प्राइम जीटीटी। ठीक है, अब OGTT के इंडिकेशंस भी पूछे जाते हैं कि कब कब यूज़ किया जाता है ये। पहली बात OGTT जो है वो रूटीन में यूज़ नहीं किया जाता। ये सबसे पहला फास्टिंग ब्लड ग्लूकोज जब 100 टू 125 एम जी पर डेसीलीटर आया तो उसके बाद हम OGTT करके देखते हैं। दूसरा diagnosis of gestational diabetes mellitus, pregnancy में हम करके देखेंगे। तीसरा uncertainty about diagnosis of diabetes mellitus, किसी में सर्टेन नहीं है, किसी में कंफर्मेशन चाहिए तो हम करके देखेंगे OGTT। फिफ्थ क्राइटेरिया है 2 hour post prandial glucose, plasma glucose level. No standard role in diagnosis, ये कोई स्टैंडर्ड रोल प्ले नहीं करता डायग्नोसिस में, पर इसकी वैल्यू 2 आवर्स पे लेस देन 140 एम जी पर डेसीलीटर आनी चाहिए। सिक्स्थ क्राइटेरिया है ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन HbA1c, ठीक है, HbA1c ये एक नॉन एंजाइमेटिक ग्लाइकोसाइलेशन होता है। इसमें provide control of blood glucose in last 3 to 4 months, मतलब ये 3 से 4 महीने का कंट्रोल बताता है कि पिछले 3 से 4 महीने तक आपकी क्या वैल्यू रही ग्लूकोज की ब्लड में। ठीक है, नॉर्मल वैल्यू कितनी होती है इसकी, लेस देन 5.7 परसेंटेज। यूज़ इसका क्या है, प्रोग्नोसिस, मतलब ये अर्ली डिटेक्शन के लिए भी काम आता है कि जिसको डायबिटीज़ होने वाला है उसमें ये बता देगा उसमें, और दूसरा डायग्नोसिस में कि डायग्नोस करने में भी काम आता है। प्रोग्नोसिस और डायग्नोसिस दोनों यूज़ है इसका। एडवांटेज क्या क्या है, अवॉइड मिस डायग्नोसिस, कोई मिस डायग्नोसिस नहीं होने देता। पिक्स अप मिस डायग्नोसिस, कोई मिस डायग्नोसिस हो गई है तो उसको बता देगा कि यहाँ पे अपन ने गलत डिटेक्ट कर लिया था। Third, more convenient as fasting not require, इसे फास्टिंग की ज़रूरत नहीं होती इसलिए ज़्यादा कन्वीनियंट है। Fourth, high pre analytical stability, इसकी प्री एनालिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो ज़्यादा है। Fifth, does not undergo variation if in value if individual is under stress, इसकी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आता क्योंकि चाहे इंडिविजुअल स्ट्रेस में ही क्यों ना हो, क्योंकि ये 3-4 महीने के बेसिस पे रहता है इसलिए। अफेक्टेड बाय हीमोग्लोबिनोपैथी, क्योंकि ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन है ना, तो हीमोग्लोबिन की कोई एबनॉर्मलिटी होगी तो ये अफेक्ट होगा। अनीमिया में अफेक्ट होगा, रेटिकुलोसाइटोसिस में अफेक्ट होगा, ट्रांसफ्यूजन्स में अफेक्ट होगा और यूरेमिया में अफेक्ट होगा। अगर ये चा-, ये पांचों कंडीशन है तो ग्लाइकेटेड हीमोग्लोबिन, ग्लाइकोसाइलेटेड हीमोग्लोबिन हम नहीं परफॉर्म करेंगे, हम परफॉर्म करेंगे सीरम फ्रक्टोजामीन एस्टिमेशन। इसके अलावा अदर टेस्ट जो डायबिटीज़ के लिए होते हैं उसमें पहला है glycated albumin, extended GTT, intravenous GTT, cortisone prime GTT, insulin assay, pro insulin assay, C peptide assay, islet auto antibodies और screening for diabetes associated complications.